हेलो फ्रेंड्स मैं हूं सुमीता मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है फ्रेंड्स मैं आज आपको बताने वाली हूँ जो आपको बहुत दिनों से सोच रहे होंगे कि आपके जो सेलेक्टेड पिक्स है उसका कैसे एक चोटा सा मुवी बनाए और उसको कैसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें तो फ्रेंड्स मैं आज आपको बताने वाली हूँ आपके पास अगर Android फोन है तो आप बना सकते हैं बहुत अच्छा मुवी अपने सेलेक्टेड फोटोस को लेके तो चले फ्रेंड्स शुरू करते हैं मुवी बनाना तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप क्या करेंगे आप ये स्क्रीन देख सकते हैं इसमें नीचे जो six dots से उस पे आप ऐसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद ये आपका एप खुल जाएगा उसके बाद आप देख सकते हैं मेरे फोन के बगल में फोटोस हैं तो मैं ये फोटोस पे क्लिक करती हूँ फोटोस के क्लिक करने के बाद आपको ऐसे दिखेगा कुछ तो ये right side top right में देखें त्री डॉट है आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये जो दिखेगा स्क्रीन उस पे आप देखेंगे देख सकते हैं ये मूवी लिखा हुआ है ये मूवी पे आप क्लिक करेंगे जब मूवी पे आपको क्लिक करेंगे तो ऐसे create movie लिख के आएगा create movie में देखें इतने सारे options तो आप कहां जाएंगे आपको नई movie बनाना है तो आप new film लिखा है आप देख सकते हैं यहां पे प्लिक करेंगे प्लस sign पे तो आपको कुछ ऐसे दिखेगा देखें स्क्रीन उसके बाद लिखा है देखें select items select up to 50 photos और videos तो friends क्या करेंगे हमें आप क्या करेंगे select करेंगे तो चलिए देखिए मेरे इसमें कुछ photos पड़े हैं तो मैं कुछ select करके आपको दिखाती हूं देखिए यह मैंने select किया यह photo select किया यह photo select किया यह फ्रेंट्स मैं आपको दिखाने के लिए अभी मैं चार photos लेके आपको दिखा रही हूं कैसे movies ब पर देखिए राइट पे यह create लिखा है हम क्या करेंगे create पे click करेंगे create के click करने पर देखिए ये photos downloading हो गया है अभी देखिए हो रहा है ये हो गया है अभी हम क्या करेंगे देखिए right side में ये जो देखिए theme select करना है आकको theme मतलब music आपको select करना है इस पे देखें बहुत सारा option के electronic है, reflective है, rocking है, upbeat है बहुत सारा है इस पे आपको क्या करना है कोई भी theme click देखें ऐसे click किया तभी select हो गया उसके बाद जो theme select करेंगे उसके बाद ये right पे आपको click करना है tick mark जो है, उस पे मैंने click कर दिया ये हमारा theme select हो गया ये हमारे photos भी select हो गया और मैं चाहती हूँ कि अरे ने ने मुझे और भी अभी चार photo select किया है मुझे और photos मुझे add करना है, तो ये जो plus sign है आप इस पे click करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं फोटो एक एक करके आप select कर सकते हैं देखिए, ये photo select हो गया है अभी क्या करेंगे ये photo select होने के बाद save कर लेते हैं यहाँ पे save उपर, top पे है right side में save, ये हो गया save तो अगर आप देखना चाहते हैं आपका तो video कैसे बना है movie कैसे बनी है तो आप क्या करेंगे ये album जो है, album पे जाएंगे click करेंगे ये top पे देखिए, ऐसे आ रहा है वीडियो से आएगा collards, animation, फिर movies अभी हमने जो movies बनाया है वो movies यहाँ पे ये वालम है देखिए friends ये movie बनी है ठीक है, और उसके बाद ये हो गया save उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको चलाएंगे चलाने के बाद हम क्या करेंगे back जाएंगे back जाने के बाद ये बाला देखिए ये हो गया movie, save हो गया ये भी हो गया और मैंने पहले से ये भी बनाया था ये भी movie आपको दिखाती हूँ ये देखिए movie जो कुछ photos लेके मैंने बनाया था अब ये movie शुरू हो जाएगी देखें जो movie बनाई के मैंने आपको दिखाने के लिए पहले भी एक बनाया था और ये दिखरी movie है तो ये हमारी movie बन गई ये देखिए इस पर click करेंगे इसको tap करेंगे तो ऐसे tick mark आएगा उसके बाद ये उपर टॉप पर ऐसा ये जो share करने का option आएगा आप यूटूब में चाहेंगे देखिए नीचे ये share करना चाहेंगे यूटूब में तो कर सकते हैं messenger में करना चाहेंगे तो शेयर करना चाहती हूँ आपने किसी friend के साथ तो मैं शर्च पर जाओंगी उसका नाम लिखूंगी देखिए तो मैं इनके साथ ये photo मेरा जो movie जो बनाया इसको share करना है तो मैंने share कर दिया इनके साथ ये मेरी movie अभी share हो रही है देखिए तो कितना असान है ना friends अपने pics को लेके एक movie बनाना पहले क्या होता था movie को recording अलग से करना पड़ता था उसके लिए बहुत कुछ मतलब process यूज़ करना पड़ता था लेकिन आज आपके पास अगर android phone है तो आप आपने pics को लेके अच्छा movie बना सकते हैं theme भी आप select कर सकते हैं friends ऐसे ही बनाईए movie और enjoy कीजिए अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो please मेरे चैनल को like and subscribe करना ना मुलिएगा thank you for watching